नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं IT sector के Infosys के बारे में। क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ चुके हैं और हमें सिक्स परसेंट की भारी तेजी ऑलरेडी देखने को मिल चुकी है। तो आगे आने वाले दिनों में कौन से लेवल्स और टारगेट्स हमें दिखाई दे सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं Infosys के बारे में। तो आप देख सकते हैं Infosys का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है एट थर्टी रुपीज़, जो कि है सिक्स परसेंट ऊपर। आपको पता होना चाहिए जो रिजल्ट्स आए वो मार्केट आवर्स के बाद में आए हैं, यानी कि मार्केट आवर्स से पहले ही हमें यहाँ भारी तेज़ी देखने को मिल चुकी है। अगर बात करें यहाँ पर फिफ्टी टू वीक लो के बारे में तो वो है फाइव हंड्रेड एंड नाइन रुपीज़, जिससे ये अच्छा खासा ऊपर चल रहा है। लेकिन अपने fifty two week high eight forty eight के आसपास ऑलरेडी पहुँच चुका है। आज ही इसने अपना फिफ्टी टू वीक हाई बनाया, ऐसा भी हम कह सकते हैं। आप देख सकते हैं टुडेज हाई जो हमने देखने को मिला है वो eight forty eight point four five, fifty two week high है eight forty eight point four five. तो यहाँ पर आज नया फिफ्टी टू वीक हाई हमें देखने को मिला है। अगर बात करें इसके टेक्निकल रेटिंग के बारे में तो टेक्निकल रेटिंग इसे वेरी बुलिश बता रहे हैं। अगर बात करें वैल्यूएशन के बारे में तो मार्केट कैप है three lakh fifty four thousand crore के आसपास की, पी रेशियो twenty two point seven seven है, जबकि इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी पॉइंट सेवन नाइन है। डिविडेंड यील्ड है टू पॉइंट वन परसेंट की, अच्छा खासा डिविडेंड भी देता है। और डिलीवरेबल्स जो दिखाई दे रहे हैं वो है thirty six point seven one percent की स्ट्रॉन्ग डिलीवरी। अब देखते हैं इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कैसे आए हैं। चलिए देख लेते हैं Infosys के क्वार्टर वन फाइनेंशियल रिजल्ट, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन करोड़ में ही दिए गए हैं। तो आप देख पाएंगे टोटल इनकम जो निकल कर आती है इस क्वार्टर की वो है twenty four thousand one hundred and forty crore की, जो कि थी twenty three thousand eight hundred and eighty one crore की पिछले क्वार्टर में। पिछले साल की बात करें यानी कि जून टू थाउजेंड नाइनटीन के बारे में तो आप देख पाएंगे twenty two thousand five hundred and thirty nine crore की हमें टोटल इनकम देखने को मिली है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस दोनों में अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई देती है। अगर बात करें यहाँ पर प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में यानी कि नेट प्रॉफिट के बारे में, तो नेट प्रॉफिट निकल कर आता है four thousand two hundred seventy two crore का, जो कि था four thousand three hundred thirty five crore का पिछले क्वार्टर में। पिछले साल की बात करें यानी कि जून टू थाउजेंड नाइनटीन के क्वार्टर में तो three thousand eight hundred two crore का हमें यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ट्वेल्व परसेंट के आसपास की हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। हालांकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ी सी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। अगर बात करें यहाँ पर समराइज करें तो आप देख पाएंगे अच्छा रिजल्ट आया है, ज़्यादा यहाँ पर हमें गिरावट देखने को नहीं मिल रही है। Overall year on year basis पे तो ट्वेल्व परसेंट की ग्रोथ भी देखने को मिल रही है, जो कि एक अच्छी बात है। ओवरऑल इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स काफ़ी पॉजिटिव आए हैं। अब चलते हैं चार्ट्स पर, वहां पर कैसी सिचुएशन बनी हुई है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश के टाइम पर ये 550 के लेवल से भी नीचे चला गया था, लेकिन वहां पर सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में हमें तेज़ी देखने को मिल रही है, अच्छी रिकवरी भी देखने को मिल रही है। अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ये पहुंच चुका है, 833 के आसपास का इसका लास्ट रेट प्राइस भी है। आप देख सकते हैं सारे मूविंग एवरेज के ऊपर ये फिलहाल ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि बुलिश सेंटिमेंट यहाँ पर अच्छा खासा दिखाई देता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात कर लेते हैं। मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर जो कैलकुलेट होकर आता है वो 76.28, यानी कि ओवरबॉट जोन ऑलरेडी एंटर कर चुका है। अगर ये और भी ऊपर जाता है, 80 के ऊपर निकल जाता है, तो यहाँ पर हाईली ओवरबॉट जोन भी दिखाई दे सकता है। आरएसआई के बारे में बात करें तो आरएसआई का नंबर कैलकुलेट होकर आता है 71.73। यहाँ पर भी अच्छी खासी स्ट्रेंथ डेमोन्स्ट्रेट होती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर भी हमें ओवरबॉट जोन देखने को मिल चुका है। अगर बात करें एमएसीडी के बारे में तो आप देख पाएंगे कि एमएसीडी में ऑफकोर्स बुलिश क्रॉसओवर भी बना हुआ है, काफ़ी समय से बुलिश क्रॉसओवर बना हुआ है और उसके बाद भी अच्छी तेज़ी कंटिन्यू रह चुकी है। अगर बात करें इसके बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख पाएंगे बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड को छोड़ने को तैयार ही नहीं हो रहा है, अपर बैंड के आसपास ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। अपर बैंड का लेवल कैलकुलेट होकर आता है 824 का लेवल, मीडियन जो है वो है 751 का लेवल। नीचे की बात करें यानी कि लोअर बैंड के बारे में तो वो है 680 के आसपास का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं तो आप देख पाएंगे पिवट पॉइंट्स पे जो हमें रेजिस्टेंस दिखाई देते हैं, दो रेजिस्टेंस को तो ऑलरेडी तोड़ चुका है, लेकिन ऊपर जो हमें यहाँ पर रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो है 873 के आसपास का लेवल। अगर नीचे की बात करें तो यहाँ पर 721 और 690 का लेवल्स भी दिखाई देता है। उससे भी नीचे जाए तो 644 का लेवल भी दिखाई दे रहा है। हालांकि इतनी ज़्यादा गिरावट आगे आने वाले कुछ ही दिनों में हो जाएगी, इसके चांसेस कम ही दिखाई देते हैं। अब चलते हैं ऑल टाइम चार्ट पर, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, जिससे हमें पता चलेगा कैसी मूवमेंट यहां पर बनती हुई नजर आ रही है। तो आप देख सकते हैं ऑल टाइम चार्ट पर हम आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है स्टॉक ने अच्छी खासी मूवमेंट हमें बना कर दी है। स्टॉक ने मल्टी बैगर रिटर्न्स बना कर दिए हैं, मल्टी बैगर स्टॉक रहा है। इसमें कभी-कभी करेक्शन अच्छा खासा हमें देखने को मिलता है, इसलिए अच्छे समय पर लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अब चलते हैं पोजीशन कहाँ पर बनानी चाहिए, अगर आपने पोजीशन बना रखी है तो क्या करना चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। टारगेट्स के बारे में बात करें तो फिलहाल यहाँ पर मोमेंटम बुलिश बनता हुआ नजर आ रहा है। आप देख पाएंगे यहाँ पर दो रेजिस्टेंस ऑलरेडी निकल चुके हैं। अगर ये स्टॉक यहाँ पर सस्टेन हो पाता है और तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई हमें नजर आती है तो इमीडिएट टारगेट की तरह हमें 873 का लेवल दिखाई सकता है और उसके बाद 880, 895 और 900 के लेवल्स भी हमें यहाँ पर दिखाई दे सकते हैं। अगर आपने इसमें पहले से पोजीशन बना कर रखी है तो आप अभी फिलहाल प्रॉफिट में ही होंगे, लॉस में तो सवाल ही नहीं बनता, क्योंकि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास फिलहाल ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो अगर आपने पहले से पोजीशन बना रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं, शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है यहाँ पर आप प्रॉफिट बुकिंग के बारे में आज या कल सोच सकते हैं, क्योंकि क्वार्टर रिजल्ट भले ही अच्छे आए हैं, इसमें मोमेंटम बन सकता है और आगे भी तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई हमें नजर आ सकती है, लेकिन टाइमली प्रॉफिट करना भी बहुत ज़रूरी होता है।
और अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो इसमें नो डाउट आपको कंटिन्यू होल्डिंग करना चाहिए, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। लेकिन साथ ही साथ अगर आपने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी ली है, यानी कि 25 टू 30 परसेंट के कैपिटल आपने Infosys में ही इन्वेस्ट कर दिया है, तो यहाँ पर आप थोड़ी सी प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपने प्रॉफिट को। प्रॉफिट बुकिंग के बारे में, पार्शियली प्रॉफिट बुकिंग के बारे में भी सोच सकते हैं। और अगर बात करें यहाँ पर फ्रेश बाइंग के बारे में, तो जो करंट मार्केट प्राइस है वो इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव मुझे दिखाई नहीं देता है। काफ़ी ज़्यादा ओवरबॉट सिचुएशन यहाँ पर दिखाई दे रही है, ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी यहाँ पर आ चुकी है। तो करंट मार्केट प्राइस से हमें थोड़ा करेक्शन का वेट करना चाहिए। तो जो एक्टिव इन्वेस्टर हैं, जो एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, वो 680 से 720 के लेवल्स पर फोकस कर सकते हैं, क्योंकि हमने देखा 200 डेज का ई एम ए, 100 डेज का ई एम ए, 50 डेज का ई एम ए इसी लेवल के आसपास बनकर आते हैं। साथ ही साथ पिवट पॉइंट्स जो था, उस पिवट लेवल जो था वो भी 720 के आसपास था। पिवट पॉइंट्स पर जो पहला सपोर्ट था वो 690 के आसपास था और बॉलिंजर बैंड का लोअर बैंड 680 के आसपास का था। तो जो एक्टिव इन्वेस्टर हैं, जो एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, वो 680 से 720 के लेवल पर फोकस कर सकते हैं और वहां पर अगर आपको स्टॉक दिखाई देता है तो वहां पर पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। अब बात कर लेते हैं पेशेंट इन्वेस्टर के बारे में। अगर आप ज़्यादा वेट करना चाहते हैं, आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं, तो मेरा मानना है कि 600 से 650 का लेवल काफ़ी अच्छा लेवल है, क्योंकि स्टॉक ने पहले भी उसी के लेवल के आसपास सपोर्ट लिया था और वापस तेज़ी भी दिखाई थी और यहाँ पर भी 650 के आसपास सपोर्ट लेने के बाद तेज़ी दिखाई दी थी। और साथ ही साथ हमने ये भी देखा पिवट पॉइंट्स पर जो दूसरा सपोर्ट बनकर आता था वो 640 के लेवल के आसपास था। तो 600 टू 650 के लेवल पर आप फोकस कर सकते हैं, जो कि फिलहाल वेट करना चाहते हैं, इस लेवल पर आपको फोकस करना चाहिए अगर आप वेट करना चाहते हैं, अगर आप कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हैं। तो लेवल्स तो मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन कौन से लेवल पर लेना है ये तो आपका डिसीजन ही रहने वाला है। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.